संसद का सत्र शुरू होने की तारीख का ऐलान भी हो चुका है, लेकिन Congress ने अब तक ये तय नहीं किया Lok Sabha में विपक्ष का नेता कौन होगा। Congress में ये मांग तेज हो रही है कि Rahul Gandhi को Lok Sabha में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में आना चाहिए। विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी होने के बावजूद पिछली दो Lok Sabha में Congress 10 फीसदी सीटें भी नहीं ला पाई थी, जिस वजह से उसे नेता प्रतिपक्ष का दर्जा नहीं मिला। लेकिन इस बार उसकी सीटें बढ़ी और निन्यानबे हो गई और नेता विपक्ष का पद उसे 10 साल के बाद मिलना तय हुआ है। Congress के भीतर एक राय है कि Rahul Gandhi को नेता प्रतिपक्ष बनाना चाहिए। पिछले दिनों Congress वर्किंग कमेटी की मीटिंग से लेकर Congress संसदीय दल की बैठक तक में Mallikarjun Kharge सहित तमाम नेताओं ने एक सुर से Rahul Gandhi के सामने अपनी मांग रखी। इस मांग पर Rahul Gandhi ने सोचने के लिए कुछ वक्त मांगा है, लेकिन अब तक Rahul Gandhi सोच ही रहे हैं और दूसरी तरफ Congress के नेताओं के बीच इस बात को लेकर संशय है कि Rahul Gandhi कहीं फिर से पद स्वीकारने से ऐन वक्त पर इनकार न कर दें, जबकि पार्टी के भीतर मानना है कि अब वक्त आ गया है कि Rahul Gandhi को आगे बढ़कर पार्टी को लीड करना चाहिए। पार्टी के एक सीनियर नेता का कहना था कि जिस तरह से Rahul Gandhi ने अपनी भारत छोड़ो यात्रा के दौरान पार्टी की अगुवाई की, पार्टी चाहती है कि वैसा ही नेतृत्व Lok Sabha में पार्टी का करें। पार्टी का मानना है कि नेता प्रतिपक्ष के लिए Rahul Gandhi पहली पसंद है और नेतृत्व की भूमिका में आने के लिए एक बेहतरीन मौका है। एक अन्य नेता का कहना था कि पार्टी के भीतर ये राय पुख्ता है कि Rahul Gandhi को अपने पिता और पूर्व पीएम राजीव गांधी, Soniya Gandhi की तरह नेता प्रतिपक्ष बनकर सदन में लोगों के मुद्दे उठाने चाहिए। सूत्रों का कहना है कि Rahul Gandhi ये जिम्मेदारी लेते हैं तो इसका फायदा उन्हें और पार्टी दोनों को होगा। नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में आने के बाद विपक्षी खेमे के भीतर भी Rahul Gandhi को लेकर सोच बदलेगी। नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद उन लोगों की सोच भी बदलेगी जो अब भी Rahul Gandhi को लेकर असहज महसूस करते हैं। Rahul Gandhi उत्तर प्रदेश में अपने परिवार की पारंपरिक सीट रायबरेली के साथ साथ केरल के वायनाड से भी जीते हैं। उन्हें दोनों में से एक सीट छोड़नी होगी। हालाँकि Rahul Gandhi ने अभी तक ये साफ नहीं किया कि वो कौन सी सीट छोड़ेंगे। उन्होंने रायबरेली और वायनाड दोनों ही जगह अपनी धन्यवाद सभा में लोगों के सामने दोनों सीटों को लेकर मन में चल रही दुविधा का जिक्र किया था। माना जा रहा है कि Rahul Gandhi वायनाड सीट छोड़ सकते हैं। वायनाड को लेकर चर्चा है, अगर राहुल ये सीट छोड़ते हैं तो प्रियंका गांधी चुनाव लड़ सकती हैं। इसके पीछे तर्क दिया जा रहा है कि राहुल के वायनाड छोड़ने से स्थानीय लोगों के बीच की नाराजगी को दूर करने का अच्छा तरीका रहेगा कि गांधी परिवार के किसी अन्य सदस्य को यहां से उतार दिया जाए। Congress की केरल इकाई की ओर से सुझाव आया है। रायबरेली को लेकर पार्टी के भीतर तर्क यह है कि पिछले सत्तर सालों से रायबरेली और पिछले साढ़े चार दशक से अमेठी से गांधी परिवार का लगातार रिश्ता रहा है। अगर राहुल ये सीट छोड़ते हैं तो गांधी परिवार का दशकों पुराना रिश्ता टूटेगा। दूसरी ओर एक तर्क यह भी है कि साल 2009 के बाद Congress ने यूपी में इतना अच्छा प्रदर्शन किया। 2009 में Congress को 21 सीटें मिली थीं, जबकि पिछले दो बार से यूपी में क्रमशः दो और एक सीट लाने वाली Congress इस बार छह सीटों पर जीती है।
Bureau report, news of India.